तो क्या कांग्रेस, जी Uttarakhand कांग्रेस अपने प्रत्याशी और छह सीटों पर प्रत्याशी बदलने जा रही है? आज का अखबार पढ़ा आपने? जी, सबसे पहले News World India परिवार की ओर से सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मुद्दा सियासी गलियारों में बेहद दिलचस्प है। अखबारों की सुर्खियां चीख-चीख कर बयां कर रही हैं कि Uttarakhand कांग्रेस के घर के भीतर बगावत की चिंगारी अब आग बन चुकी है। और खबर यह है कि पार्टी छह सीटों पर अपने प्रत्याशी बदल भी सकती है। वो छह सीटें कौन सी है उसका जिक्र मैं आगे आपसे करूंगा। और Uttarakhand कांग्रेस के घर के भीतर इन छह सीटों पर कोहराम कैसे मचा हुआ है और क्यों मचा हुआ है और कौन कोहराम मचा रहा है उसका जिक्र भी किया जाएगा। लेकिन अखबारों की सुर्खियों में आज एक दिलचस्प खबर अखबारों में छाई हुई है और वो खबर है चुनाव के समय मुफ्त उपहारों का जो बंपर गिफ्ट दिया जाता है जनता को, सुनहरे सपने दिखाए जाते हैं कि लैपटॉप फ्री, बिजली फ्री, साइकिल फ्री, सब कुछ फ्री फ्री फ्री। अब उस पर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी नाराजगी जताई है। सुप्रीम कोर्ट ने इसे एक गंभीर मुद्दा माना है। बाकायदा चुनाव आयोग और केंद्र सरकार दोनों को नोटिस जारी करके इस विषय पर कदम उठाने की बात तक कही है। खैर आगे बढ़ते हैं। खबरों की सुर्खियों में कई खबरें अहम हैं, लेकिन उम्मीदवारों के इतर आज सवाल कांग्रेस के घर के भीतर है। कांग्रेस के घर के भीतर चिंगारी कैसे आग बन चुकी है, आज अखबारों की सुर्खियां चीख चीख कर वो बयां कर रही हैं। हर सीट पर कमोवेश एक जैसी स्थिति है। लेकिन एक खबर जिसका जिक्र पहले मैं बीजेपी के घर के भीतर का भी करूंगा और कांग्रेस में किस तरह से छह सीटों पर बदलाव की सुगबुगाहट है और वो छह सीटें कौन सी हैं उसका जिक्र करूं, लेकिन उससे पहले बड़ी खबर बीजेपी के घर से एक और भी आ रही है। खबर ये जो हमने आपको बताया था कि पिता की हार का बदला लेने के लिए बेटी मैदान में उतर सकती है। ऋतु खंडूरी कोटद्वार सीट से चुनाव लड़ सकती हैं। 2012 में भुवन चंद्र खंडूरी को मिली हार पार्टी के लिए एक जख्म, नासूर जख्म बन गई थी, क्योंकि 2012 में खंडूरी हारे थे, जिस वजह से बीजेपी सत्ता पर काबिज नहीं हो पाई। अब ऐसे में यमकेश्वर से टिकट कटने के बाद ऋतु खंडूरी को पार्टी कोटद्वार से चुनाव लड़ा सकती है और यह लगभग तय माना जा रहा है कि कोटद्वार से ऋतु खंडूरी बीजेपी का प्रत्याशी होंगी, बीजेपी की प्रत्याशी होंगी कोटद्वार से, क्योंकि कोटद्वार हरक सिंह रावत छोड़ चुके हैं। हरक सिंह रावत बीजेपी कह रही है कि भाग गए, भगोड़े हैं, कांग्रेस में शामिल हो गए। खैर हरक सिंह रावत की चर्चाएं और भी आम हैं, उसका भी जिक्र आगे मैं करूंगा। लेकिन अखबारों की सुर्खियां इस बात का संकेत दे रही है कि कांग्रेस के घर के भीतर टिकट को लेकर कोहराम जिस तरह से मचा हुआ है, छह सीटों पर कमोवेश इस वक्त भयंकर बवाल की स्थिति पैदा है। इतना ही नहीं, कल हरीश रावत के आवास हो या फिर कांग्रेस कार्यालय, जमकर प्रदर्शन हुए। हरीश रावत के आवास पर ऋषिकेश वालों ने डेरा डाल दिया। ऋषिकेश वालों ने नाराजगी जताई कि आपने गलत प्रत्याशी का चयन किया। शूरवीर सिंह सजवाण के करीबी बताए जा रहे हैं। और इसके साथ साथ जिन छह सीटों का मैं जिक्र कर रहा हूं उसमें सबसे हॉट सीट, जिसका जिक्र मैंने कल भी किया था, और वो सीट थी रामनगर की, जहां से खुद हरीश रावत चुनाव लड़ना चाह रहे हैं। रणजीत रावत ने साफ कर दिया कि वो किसी भी कीमत पर पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने कहा, जिन्होंने मुझे रामनगर भेजा वो मुझे सल्ट भेजना चाह रहे हैं, मैं सल्ट नहीं जाऊंगा। उनके आवास पर भी प्रदर्शन हुआ, उनके करीबियों ने नाराजगी जताई और नाराजगी सीधे तौर पर हरीश रावत के खिलाफ थी। अब यह बात हुई रामनगर सीट की। ऋषिकेश में बवाल, जिस सीटों का मैं जिक्र कर रहा हूं जहां पर प्रत्याशियों के बदलने की संभावना तक जताई जा रही है। रामनगर में चर्चा यह है कि हरीश रावत बगावत की चिंगारी को अगर नहीं बुझा पाए तो वो हरिद्वार ग्रामीण की सीट पर जा सकते हैं, हरिद्वार ग्रामीण से चुनाव लड़ सकते हैं, जो सीट उन्होंने अपने ही बेटी के लिए शायद छोड़ी हुई है, जिस पर चर्चाएं हो रही हैं कि वो वहां से बेटी को लड़वाना चाह रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ जिन सीटों का मैं जिक्र कर रहा हूं, रामनगर की सीट के साथ साथ अब बात सीधे तौर पर रणजीत रावत के इतर हरिद्वार ग्रामीण का मैंने जिक्र किया, जहां से वो खुद प्रत्याशी हो सकता है कि हरीश रावत वहां चले जाए, मूव कर जाए। अब ऋषिकेश सीट का मैंने जिक्र किया जहां पर जैनेन्द्र रमोला को चुनावी रण में उतारा गया, जिसका विरोध हो रहा है, और राजपाल खरोला वहां के युवा चेहरे माने जाते हैं कांग्रेस के, जो कि राहुल ब्रिगेड से आते हैं। और इसके साथ साथ शूरवीर सिंह सजवान हो, उन्होंने बकायदा हरीश रावत के आवास पर जाकर नाराजगी जताई। अब ऐसे ही लाल कुआं में, लाल कुआं हरीशचंद्र दुर्गापाल, पूर्व कैबिनेट मंत्री, कांग्रेस के कद्दावर नेता, उन्होंने अपनी नाराजगी को लेकर बगावत का बिगुल बजा दिया है। बकायदा अपने आवाज से कांग्रेस का झंडा तक उतार दिया। वो तैयारी कर रहे थे लेकिन टिकट किसी और को दे दिया। संध्या को बताया जा रहा है कि वो उनके आवास पर भी उन्हें मनाने के लिए गई, लेकिन दुर्गापाल ने मिलने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि चुनाव लड़ूंगा किसी भी कीमत पर। हरीशचंद्र दुर्गापाल कभी हरीश रावत के खासम खास हुआ करते थे। अब आगे ऐसी स्थिति कुमाऊं में कालाडूंगी की है। कालाडूंगी में क्या हुआ? कालाडूंगी में विधानसभा सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी अब बदल भी सकती है। कालाडूंगी में चर्चाएं ये हैं कि जो पूर्व सांसद हैं महेंद्र पाल, उन्हें प्रत्याशी बनाया गया, जिसका जमकर विरोध हो रहा है। अब वहां पर भी जो महेश शर्मा जो है वो नाराज बताए जा रहे हैं। लेकिन इससे बड़ी खबर कुमाऊं में एक और भी है जिसका जिक्र बहुत जरूरी है और इसका जिक्र हमने हाल ही में आपसे किया भी था। बाजपुर, यशपाल आर्य के लिए खतरे की घंटी बज गई है। बाजपुर में जमकर बगावत हो रही है। ना सिर्फ बगावत हो रही है बल्कि सुनीता बाजवा, जिसका जिक्र मैं कर रहा था आपसे कि जो आ, आ, बाजवा परिवार वहां पर जिस तरह से सक्रिय हुआ और किसान आंदोलन में अहम भूमिका निभाई उनके पति ने, अब वो आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर चुकी हैं। कल ही उन्होंने आम आदमी पार्टी को ज्वाइन किया और बाजपुर में अब लड़ाई त्रिकोणीय हो चुकी है और या यूं कहा जा रहा है कि कांग्रेस बनाम आम आदमी पार्टी लड़ाई हो गई है। कल तक काशीपुर में भी यह स्थिति थी। अब आम आदमी पार्टी ने इस बगावत को बुनाते हुए सुनीता बाजवा को टिकट थमा दिया। अब वो नामांकन भी कर रहे हैं कल। ऐसे में यशपाल आर्य के लिए मुश्किल है, हरीश रावत के लिए मुश्किल है, रणजीत रावत के लिए मुश्किल है। स्थितियां गंभीर हैं। अब चिंगारी जो है वो आग का गोला बन चुकी है। अब इससे कांग्रेस का हाथ जो चुनाव चिन्ह है वो हाथ का निशान क्या चिंगारी से जो आग बन चुकी है उससे जल जाएगा, या फिर इस तपिश को महसूस करके कांग्रेस का हाथ और मजबूत होगा? यह बड़ा सवाल है। लेकिन इतना जरूर है कि छह टिकटों पर अब घमासान मचा हुआ है, जहां प्रत्याशी इधर से उधर किए जा सकते हैं, जिन छह सीटों का मैंने जिक्र किया। फिलहाल आज की अखबार को सुर्खियों में मेरे साथ इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand.